बिना makeup का कोई कोर्स किए हुए आप किस तरीके से अपने makeup को फ्लॉलेस बना सकते हो और प्रोफेशनल बना सकते हो, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे ही कुछ tips and techniques share करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप बिल्कुल मत करना, वरना आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला है। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो please do subscribe my channel and press the bell icon, ताकि मैं नेक्स्ट जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और आप वीडियो को एंजॉय कर सको और साथ ही साथ कुछ नया सीख सको। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, अपना makeup स्टार्ट करते हैं। मैंने makeup के पहले अपने फेस को बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है, उसके बाद टोनर मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लिया है। Then मैंने यहाँ पे एक प्राइमर अप्लाई किया है। प्राइमर के बाद मैं यहाँ पे एक इल्यूमिनेटर अप्लाई कर रही हूँ। इसके हेल्प से मेरी makeup काफ़ी डीवी फिनिश देगी। Then मैं यहाँ पे सबसे पहले कॉन्टूर कर रही हूँ, क्योंकि मेरा फेस काफ़ी ब्रॉड है, जिसके लिए मुझे हैवी कंटूर की ज़रूरत होती है। और अगर मैं फाउंडेशन के बाद हैवी कॉन्टूर अप्लाई करूँ तो मेरा makeup मेसी हो सकता है, इसलिए कॉन्टूर अप्लाई मैंने पहले कर लिया। Then concealer apply किया, उसके बाद मैं फाउंडेशन को अप्लाई कर रही हूँ। फाउंडेशन को बहुत अच्छे से अप्लाई कर लेने के बाद मैं यहाँ पे लिक्विड ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। ध्यान में रखिएगा, जो भी लिक्विड प्रोडक्ट है आप पहले ही अपने फेस पे अप्लाई करो, उसके बाद उसे पाउडर के साथ सेट करो। इससे आपका जो makeup है कभी भी केकी और क्रैकी नहीं होगा। Then मैंने यहाँ पे अपने आईब्रोज को बहुत अच्छे से इन्हेंस कर लिया है और उसके बाद मैं आज एक स्मोकी आई क्रिएट कर रही हूँ जो कि ब्राउन एंड पिंक में है। ये आई makeup का ट्यूटोरियल मैंने पहले ही अपने चैनल में डाल दिया है, आप प्लीज़ चेकआउट कर लेना। आई makeup को कंप्लीट करके मैं यहाँ पे आ गई हूँ ब्राउन्जर अप्लाई करने के लिए। ब्राउन्जर से मेरी फेस जो है काफ़ी स्नैच्ड लगेगी दिखने में। Then मैंने ब्लश अप्लाई कर लिया, उसके बाद एक लिप लाइनर के हेल्प से मैं अपने लिप्स को लाइन कर रही हूँ। ये लिप लाइनर मैं कॉन्टोर शेड के हेल्प से क्रिएट कर रही हूँ। आप अक्सर सोचते हैं कि बॉलीवुड एक्ट्रेस के जो लिप्स हैं वो इतने क्लासी एंड सेक्सी कैसे लगते हैं दिखने में, तो आप भी अपने लिप्स को इस तरीके से क्लासी एंड सेक्सी दिखा सकते हैं। साथ ही साथ आपकी जो लिप्स है बहुत ही प्लम्पी एंड पाउटी लगेगी। तो यहाँ पे मैंने कंसीलर का हेल्प लिया है अपने लिप्स को फिल करने के लिए, उसके बाद मैंने लिप ग्लॉस अप्लाई किया है। Then मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ एक हाइलाइटर। उसके बाद अपने पूरे makeup को अच्छे से सेट करूँगी with the help of setting spray. बस हो गया मेरा professional makeup लुक बिल्कुल कंप्लीट। तो आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और ये टिप्स एंड टेक्निक्स आपके लिए कितनी हेल्पफुल रही ये भी बताना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you all. अच्छे रहना, स्वस्थ रहना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ।